Hello friends, welcome back to my channel. वैसे आज हम iron man कॉन्सेप्ट का फ़ोटो एडिटिंग करेंगे। इसका फ़ोटो मैं रिसेंटली कुछ दिन हो गया इंस्टाग्राम में पोस्ट किया था, तो बहुत सारे लोग मुझे रिक्वेस्ट किए थे और बहुत प्यार दिए थे उस फोटो में। तो मैं चाहता हूँ इस वीडियो को भी आप लोग बहुत सारा प्यार दें, बहुत सारा शेयर करें, लाइक करें, ओके। और स्पेशली मैं उसको बोलना चाहता हूँ, उसका नाम है सौरभ, आप लोग स्क्रीन में देख सकते हो। ये भाई मुझे पर्सनली बहुत रिक्वेस्ट किया था इसका ट्यूटोरियल लाने के लिए, तो भाई मैं तुम्हारे लिए स्पेशल ले आया हूँ। और मैं रिसेंटली अभी कल कल देख रहा था यूट्यूब में, तो मुझे बहुत सारे लोग देखते हैं मेरे वीडियोस को, कम से कम इकसठ परसेंट आप लोग देख सकते हो, इतना लोग देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हो। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर देना, कुछ टाइम नहीं लगता है, बस सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो बस इतना कर लो अपने भाई को, ठीक है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी रिसेंटली जो अभी चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ऐसे इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल फ्यूचर में आप लोग मिस ना करें उसके लिए बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक कर देना। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम picsart में आने के बाद ये बैकग्राउंड को ओपन करेंगे, ओके। अब उसके बाद हम जाएंगे ऐड फोटो में जाएंगे। अब यहाँ आने के बाद हम ये स्पार्कल्स को क्या बोलते हैं, स्पार्कल्स या जो भी हो, उसको हम ऐड करते हैं यहाँ पे, और इसका ब्लेंडिंग मोड रखेंगे हम स्क्रीन। तो ये हो गया। उसके बाद हम जाएंगे इफेक्ट्स में और यहाँ पे ब्लर में जाएंगे और इसको थोड़ा हम ब्लर करेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा करना है, दो तीन परसेंट, ओके। Then उसके बाद करेंगे ओके। तो इसको हम यहाँ पे रखेंगे ऐसे। अब उसके बाद यहाँ ओपासिटी को करेंगे कम, इक्यावन, ठीक है, सही लग रहा है। अब करेंगे डन। अब उसके बाद हम जाएंगे मॉडल को ऐड करेंगे यहाँ पे ऐड फोटो में जाके। तो हमारा मॉडल को यहाँ पे ऐड कर चुके हैं, तो हम अब यहाँ पे इसको हम करेंगे इसे फिट कर देंगे। तो ये हो गया। उसके बाद थोड़ा सा साइज बड़ा करेंगे, कम लग रहा है, चलो ये सही है। अब उसके बाद हम इरेज में जाएंगे और हम ये सब हार्डनेस रखेंगे हंड्रेड परसेंट और साइज़ रखेंगे अपने हिसाब से। उसके बाद पहले हम इसको इरेज करेंगे हैंड को, ये हो गया। अब उसके बाद ये ऊपर वाला इसको भी हम इरेज करेंगे।
ऐसे। Then उसके बाद करेंगे ओके। अब उसके बाद जाएंगे फिर से ऐड फोटो में और हम यहाँ आने के बाद ये हैंड को हम करेंगे ऐड और हम इसको सिंपली यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे हाथ में। देखो तो हो गया। उसके बाद करते हैं डन और उसके बाद जाएंगे फिर से ऐड फोटो में। अब उसके बाद यहाँ आने के बाद हम करेंगे इसको ऐड। तो थोड़ा पहले जूम कर लेते हैं, उसके बाद इसको बड़ा करके यहाँ पे फिट करेंगे। तो हो गया। उसके बाद हम ओपासिटी को कम करेंगे और बाकी का पार्ट हम इरेज करेंगे। उसके लिए जाएंगे इरेज टूल में और यहाँ से हम करेंगे इरेज। सब रखेंगे हार्डनेस को हंड्रेड और साइज़ रखेंगे अपने हिसाब से। अब उसके बाद हम करेंगे धीरे धीरे इसको इरेज। सो ये हो गया। आप करते हैं यहाँ से डन। उसके बाद ओपासिटी को रखेंगे हंड्रेड। ओके। अब उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पे एडजस्ट में जाएंगे। Then यहाँ सैचुरेशन पे क्लिक करके कम करेंगे उसका सैचुरेशन। अब सही है। उसके बाद करेंगे ओके, इसके बाद भी ओके। अब नेक्स्ट स्टेप है, फिर से जाएंगे ऐड फोटो में। अब उसके बाद हम करेंगे इसको ऐड और इसको भी सेम जूम करके यहाँ पे फिट कर देंगे ऐसे।
तो ये हो गया। अब उसके बाद हम जाएंगे एडजस्ट में जाएंगे और उसका भी सैचुरेशन कम करेंगे। ओके, अब करते हैं यहाँ से डन। Then उसके बाद जाते हैं फिर से ऐड फोटो में और यहाँ आने के बाद हम करेंगे ये दो फोटो को करेंगे यहाँ से ऐड। और तो पहले वाला को हम रखेंगे यहाँ पे। तो पहले हम यहाँ पे जूम कर लेते हैं थोड़ा सा, इसको हम यहाँ पे रखेंगे छोटा सा करके। ये ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट इसको ले आते हैं और इसको हम जूम करेंगे और यहाँ पे फिट कर देंगे नीचे से ऐसे। हो गया। अब थोड़ा सा हम इरेज कर देंगे, ये जो पार्ट है हम इसको इरेज कर देंगे ऐसे। Then करते हैं यहाँ से ओके। और उसके बाद थोड़ा सा जूम करके ओपासिटी को करेंगे थोड़ा सा कम। हो गया। अब करते हैं यहाँ से डन। अब उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पे, क्या बोलते हैं इसको, ड्रॉ टूल में जाएंगे और यहाँ पे पहले से एम्प्टी लेयर होगा। उसके बाद हम ब्रश के साइज को बड़ा करेंगे, ओपासिटी को इतना ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे हैंड में पेंट करना है कुछ इस तरह से। ओके, अब उसके बाद ओपासिटी को कम कर देंगे ऐसे। ये हो गया। अब कर देंगे यहाँ से डन। Then उसके बाद नेक्स्ट जाएंगे फिर से ऐड फोटो में। तो अब यहाँ आने के बाद हम इस हैंड को करेंगे यहाँ से ऐड। ओके, तो ये आ चुका है यहाँ पे। तो इसको हम यहाँ पे फिट कर देंगे हाथ में कुछ इस तरह से। ठीक है, आप लोग देखो गाइस ध्यान से। तो ये तो हो गया, तो ये हो गया। उसको थोड़ा सा आगे ले आना है यहाँ पे ऐसे। हो गया। Then उसके बाद इरेज में जाएंगे और सबसे पहले हम कर देंगे इसको इरेज।
ये हो गया। उसके बाद हम ये सबको इरेज करेंगे ऐसे। Then उसके बाद हम करेंगे यहाँ से डन। तो ये हो गया इसका काम ख़त्म यहाँ से। अब दूसरा जाएंगे ऐड फोटो में। तो अब यहाँ आने के बाद हम इसको हम ऐड करेंगे यहाँ पे। तो हम यहाँ पे इसको जूम करके फिट करते हैं, पहले एंड में फिट करेंगे। ये हो गया। उसके बाद हम इरेज में जाएंगे और चलो इरेज करते हैं इसको ऐसे। तो ये इरेज हो गया। उसके बाद यहाँ से करेंगे डन, ओके। और उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पे एडजस्ट में जाएंगे और ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम करेंगे इतना। अब कर देंगे यहाँ से डन। Then उसके बाद हम जाएंगे फिर से ऐड फोटो में, दूसरा वाला को ऐड करेंगे। तो हम करेंगे इसको ऐड, हो गया। अब इसको यहाँ पे नीचे में लगाना है तो जूम करके इसको हम कर देते हैं यहाँ से फिट कुछ इस तरह से। हो गया। थोड़ा सा एडजस्ट करना है यहाँ पे, then हो गया। तो करेंगे इरेज बाकी का पार्ट को। चलो ये हो चुका है। Then करते हैं यहाँ से ओके। तो ये हो गया। अब अब जाते हैं ऐड फोटो में जाते हैं और iron man का हार्ट है उसको हम करेंगे यहाँ पे ऐड। और ये हो गया, करते हैं यहाँ से ऐड। इसको थोड़ा सा बड़ा करके रख देते हैं यहाँ पे थोड़ा सा साइड में। चलो इतना बड़ा सही है। Then क्या करना है, ओपासिटी को थोड़ा सा कम करके यहाँ इरेज में जाना है और यहाँ पे से इरेज कर देंगे। हो गया, ओके। और ओपासिटी को कर देते हैं फिर से हंड्रेड और यहाँ पे करते हैं ओके। उसके बाद जाएंगे फिर से ऐड फोटो में जाएंगे और यहाँ आने के बाद ये वाला फ़ोटो को करेंगे ऐड।
और उसको हम छोटा कर देंगे ऐसे। और अभी देख सकते हो मेरा मेरा जो बॉडी का कलर है और इसका मैच नहीं कर रहा है, तो उसको मैच करने के लिए हम जाएंगे यहाँ पे एडजस्ट में जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम जाएंगे यहाँ हुई में जाएंगे, then इसको ऐसे करेंगे माइनस सिक्सटीन और सेचुरेशन को थोड़ा सा कम करेंगे। तो अभी अभी थोड़ा बहुत मैच हो रहा है, ये काम चल जाएगा। उसके बाद करेंगे यहाँ से डन, तो ये हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, ओपेसिटी को कम करेंगे और उसके बाद थोड़ा सा देखते हैं यहाँ पे एडजस्ट करके, ये हो गया। तो हम जाएंगे यहाँ पे इरेज में जाएंगे और ये कौन सा टूल है मुझे नहीं पता, वहाँ पे क्लिक करते हैं, ये हो गया। अब उसके बाद हमको जहाँ भी चाहिए वहाँ पे ऐसे ब्रश कर देना है ऐसे, ठीक है। तो देखते जाओ आप लोग। सो ये हो गया। अब करते हैं यहाँ से डन और उसके बाद हम जाएंगे फिर सेट फोटो में और यहाँ आने के बाद हम ये जो iron man का है उसका मास्क क्या बोलते हैं, हेड जो भी हो, उसको हम ऐड करेंगे यहाँ पे और थोड़ा सा छोटा करके पीछे लगा देंगे यहाँ पे। तो उसके बाद हम जाएंगे एडजस्ट में जाएंगे, ब्राइटनेस को कम कर देंगे, सेचुरेशन को भी कम कर देंगे, ये हो गया। उसके बाद इसका काम है ओके। Then opacity को कम करेंगे थोड़ा सा, हल्का सा दिखना चाहिए, फोर्टी फोर। तो then करते हैं डन। तो ये हो गया। तो अब उसके बाद जाएंगे कहाँ पे, यहाँ टूल्स में जाएंगे और यहाँ एडजस्ट में जाएंगे। उसके बाद हम इसको क्लैरिटी बढ़ाएंगे थोड़ा सा और हम सेचुरेशन तो चलो ठीक है, हाईलाइट्स एंड शैडो को देते हैं, ये हो गया। अब करेंगे यहाँ से डन। तो उसके बाद हम जाएंगे फिर से ऐड फोटो में। यहाँ पे आने के बाद ये ब्लू कलर है उसको करेंगे ऐड, ओके। हम उसका क्या बोलते हैं, हार्ट को थोड़ा सा लाइटिंग देंगे। तो यहाँ पे बीच में रख के इसका ब्लेंडिंग मोड रख देते हैं हम स्क्रीन, स्क्रीन हो या क्या बोलते हैं इसको ऐड, जो भी आप कर सकते हो। तो मैं यही करता हूँ, ऐड में कर देता हूँ। इसको यहाँ पे रखना है। Then उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके इसका डुप्लीकेट लेते हैं और इसको हम करेंगे यहाँ पे हैंड में भी। इसका एक हो गया और एक लेते हैं डुप्लीकेट, उसको फिर से यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा छोटा करके ऐसा। Then करते हैं यहाँ से डन। तो ये हो गया। तो अब उसके बाद हम जाएंगे कहाँ, यहाँ पे जाएंगे ड्रॉ टूल में जाएंगे। ओके, और यहाँ पे एम्प्टी लेयर चूज होगा पहले से ही। उसके बाद ये जो ब्लेंडिंग मोड को रखेंगे ऐड, कलर को रखेंगे कौन सा, ये वाला, इसका लाइट देना है। Then उसके बाद ब्रश साइज रखेंगे थोड़ा सा कम, सेवन। अब इसको हल्का सा ऐसे पेंट करेंगे लाइट इफेक्ट के जैसे। हो गया। अब उसके बाद हम ओपासिटी को कम कर देंगे, कम हल्का सा रखना है। तो ये ठीक है। अब कर देते हैं यहाँ से डन। तो गाइस ये हो चुका है। अब उसके बाद इसको हम सेव कर देते हैं। ओके, सेव करने के बाद उसको हम फिर से हम ऐड करेंगे। यहाँ पे ऐड करने के लिए जाएंगे ऐड फोटो में। तो ये हो गया, इसको हम ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऐसे फिट करके कहाँ पे ये जो फ्लिप है वहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे जाते हैं। ओके, then opacity को करेंगे कम और इसका रिफ्लेक्ट देने के लिए इसको रखेंगे यहाँ पे बीच में। ओपासिटी को कम ही करेंगे, minus twenty six twenty six ठीक है। उसके बाद इरेज में जाएंगे और बाकी का पार्ट कर देते हैं हम इरेज। सो ये हो गया। अब कर देंगे यहाँ से डन। तो picsart का काम यहाँ से हो चुका है। तो चलो चलते हैं लाइटरूम के अंदर, उसके वहाँ पे जाके थोड़ा कलर ग्रेडिंग करेंगे।
सो फ्रेंड्स, हम आ गए यहाँ पे लाइटरूम में। और उसके बाद हम इसको थोड़ा सा कलर करेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे जाएंगे और हम थोड़ा सा उसको हम टेम्प रखेंगे फोर। टिंट को देखते हैं, कुछ एडजस्ट करते हैं। चलो ये सही है, फोर्टीन। Then vibrance को माइनस फोर, सेचुरेशन को देखते हैं, उसको कम करने से अच्छा दिखता है, माइनस ट्वेंटी टू, तो ये सही है। उसके बाद इसका लाइट देखते हैं हम, एक्सपोजर को कम करेंगे। Then highlights and shadows को थोड़ा बहुत करेंगे कुछ, हाइलाइट्स को देंगे थर्टी टू और ब्लैक्स को चलो ठीक है माइनस फोर। Then उसके बाद टेक्सचर देंगे थोड़ा सा और यहाँ पे विग्नेट, ये हो गया। और यहाँ पे शार्पनिंग देना ज़रूरी है, ज़्यादा नहीं, थर्टी तक, ठीक है। तो ये हो गया, बस यही है, ज़्यादा कुछ मत करना। तो यहाँ पे जाके हम यहाँ पे शेयर शेयर पे जाके सेव कर देते हैं, ठीक है। सो गाइस, I think आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर देना और बहुत सारा शेयर करना, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तो बहुत सारा ख्याल रखें अपना। चलते हैं, बाय, टेक केयर।